जमशेदपुर के आजाद नगर थाना पुलिस ने कदमा थाना अंतर्गत road Shastri Nagar block number पाँच क्रॉस रोड नंबर दो निवासी मोहम्मद शमीम के खिलाफ इश्तिहार चस्पा दिया है। मोहम्मद शमीम के खिलाफ उनकी पत्नी रेशमा खातून ने आजाद नगर थाने में मारपीट का मामला दर्ज कराया था। घटना के बाद से वह फरार चल रहा है। इश्तिहार चस्पा करने पहुंचे आजाद नगर थाना के एएसआई प्रमोद पासवान ने बताया कि एक महीने के अंदर मोहम्मद शमीम यदि पेश नहीं होते हैं तो उनके खिलाफ न्यायालय से कुर्की जब्ती का वारंट निर्गत कराया जाएगा। उन्होंने बताया कि उनकी पत्नी के दो बच्चे हैं, दोनों बालिग हैं, जो अपनी मां के साथ रहते हैं। रेशमा खातून का अपने पति के साथ विवाद चल रहा है।
इश्तिहार चिपकाने के लिए आए हैं। इश्तिहार को यहाँ चिपका दिया गया है और एक महीना का टाइम दिया गया है कि एक महीना के अंदर अगर नहीं आता है तो फिर हम लोग माननीय न्यायालय से कुर्की जब्ती का कागज लेंगे और घर को कुर्की जब्ती करेंगे।
लड़की कहाँ के रहने वाली है?
लड़की है आपको दीपा शाही की रहने वाली है, नहीं दीपा शाही की आज़ाद नगर।
मानगो आजाद नगर आजाद नगर थाना
हाँ, वो अपने बाप के द्वारा बनाए गए घर में अभी रहती है, दो बच्चे के साथ में, दो जवान जवान बेटा है उसके साथ में रहता है। और ये जो इनका पति है ये शास्त्री नगर में रहते हैं। जब कभी भी आते हैं तो यहीं पर आते हैं, वहाँ नहीं जाते हैं।
लव मैरिज था ना अरेंज मैरिज था लोग का?
अरेंज मैरिज था।
अरेंज मैरिज है।
News Wing के लिए जमशेदपुर से गंगाधर पांडे की रिपोर्ट।